उत्तर प्रदेश के आयोध्या में किसानों से मिलने जा रहे कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष अजे कुमार लल्लू को पुलिस ने 12 बंकी में हिरासत में ले लिया वे आयोध्या में जमीन अधिग्रहंट के लिए दिये जा रहे मुआवजे के मुद्दे पर पीड़ित किसानों से मिलने जा रहे थे कॉंग्रेस ने सरकार पर किसानों को मुआवज़ा देने में भेदभाव का आरोप लगाया कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि कहीं पर किसानों को 70 लाख रुपे बीघा तो कहीं 10 लाख रुपे बीघा के हिसाब से मुआफ़जा दिया जा रहा है जो की भूमी अधिकरहन कानून का खुला उलंगन है उन्होंने कहा कि योगी सरकार चाहे कुछ भी कर ले मगर कॉंग्रेस पार्टी किसानों की आवाज नहीं दबने देगी उनके साथ नाइंसाफी नहीं होने देगी पूरी तरह भूमी अधिकरहन कानून जो आदड़ी राहूल गांधी जी ने कांग्रेस पार्टी ने लागू किया था ये सरकार उसका उलंगन कर रही है औने पौने दामों में किसानों का जमीन जबरन छीनना चाहती है कांग्रेस पार्टी उनके हक और अधिकार के लिए उनसे मिलने गाना चाहती थी लेकिन यहां तो सरकार और प्रसासन जबरन रोकने पर भी वस है उनसे बात नहीं करने देना चाहती उनकी समस्या समधान नहीं करना चाहती अगर प्रसासन को इतना ही है तो पहले जमीन का उनका मुआफजा का समधान कर दे आयोध्या राइबरेली फोर्ड लेन के लिए किसानों को उचित मुआफजा तो छोड़िये उन्हें किस दर पर ये मुआफजा मिलेगा इसकी भी जानकारी नहीं मिल पा रही है देखिए ये रिपोर्ट यूपे के आयोध्या जिले में शिवनात पुर गाओं के किसान और ग्रामीन इन दिनों इसी समस्या से जूज रहे है इन्हें आयोध्या राइबरेली फोर्ट लैन के लिए अपनी जमीन, मकान और दुकान सब कौड़ियों के दाम पर चले जाने का डर सता रहा है यहाँ पर इलाके को शहरी या ग्रामीन मानने को लेकर विवाद है दरसल यहाँ पर सडक किनारे बने मकानों और दुकानों से बिजली विभाग बीते 10 साल से शहरी दर से बिलवसूल रहा है लेकिन जमीन अधी ग्रहन के लिए प्रेशासन की ओर से क्रिशी भूमी का मुआवजा ही प्रस्तावित है जो स्थानी निवासियों को घाटा पहुचा सकता है अयोधिया राइबरेली नैशनल हाईवे के लिए 26 गाउँ में जमीन ली जानी है लेकिन सूचना अधिकार कानून का इस्तिमाल करने के बावजूद किसानों को अब तक मुआवजा तैं करने के दर की जानकारी नहीं मिल पाई है हाला कि ग्रामिन 10,900 रुपय की मौजोदा सर्किल रेट से 4 गुना ज्यादा मुआवजे की मांग कर रहे है जो भी बैनामा लिखाए जाते हैं 10,900 रुपया पर स्कॉयर मीटर सर्किल रेट है और यह नहीं का जहां तक हम लोगों को जानकारी है कि स्कॉयर मीटर में जो रेट है इसका उसका चार गुना सर्किल रेट का मिलना चाहिए ग्रामिणों ने उचित मुआबजे के लिए सीएम आदित्यनात को चिठ्थे लिखी है हलाकि अदिकारी इस बारे में कुछ साफ बोलने से बचते नजर आ रहे है असल सवाल तो ये है कि आखिर प्रिशासन ग्रामिणों को मौावजे की सही जानकारी क्यों नहीं दे रहा है क्यों इन्हें धक्के खाने के लिए मजबूर किया जा रहा है उत्तरपरदेश की आयुद्धिया से विनूत कुमार के साथ ब्यूरो रिपोर्ट्स राज एक्स्प्रेस